सीधा, सपाट, सरल, अनइनहिबिटेड, अबाधित, निसंकोच। संकोच शब्द समझती हो? संकुचन से जुड़ा हुआ है। संकुचन का मतलब है अपने आप को छोटा अनुभव करना, संकुचित अनुभव करना। जब तुम अपने आप को छोटा, सीमित, लिमिटेड, तुच्छ नहीं महसूस कर रहे होते हो, उसी अवस्था का नाम है फ्रैंकनेस। तब तुम में एक सहज बहाव आ जाता है। तब तुम ठहर ठहर के एक एक कदम नाप तोल के नहीं उठाते, तुम निर्भयता से बहते हो, निसंकोच, एक सरल बहाव। उसी का नाम है फ्रैंकनेस। फ्रैंकनेस का अर्थ मुंहफट होना नहीं है। फ्रैंकनेस का यह भी अर्थ नहीं है कि हम बोलते बहुत ज़्यादा हैं। फ्रैंकनेस का यह भी अर्थ नहीं है कि हम आक्रामक हैं। फ्रैंकनेस का अर्थ है कि हम सरल हैं। जो जैसा है वैसा हमें दिखाई पड़ता है, कोई गुत्थियां नहीं है मन में। मन में लगातार ग्रंथियां नहीं पनप रही हैं, उलझाव नहीं है। जीवन बहते पानी सा है। लगा कि पूछना है तो पूछ लिया, विचार नहीं कर रहे हैं कि अब पूछें कि तब पूछें, और पड़ोसी क्या सोचेगा, और ना पड़ोसी पर हावी होने के लिए पूछ रहे हैं कि हम ज़रा उठ करके इतने लोगों के बीच में कुछ बोल देंगे तो उससे हमारी प्रतिष्ठा बढ़ जाएगी। कई लोगों को तो ये विचार भी हो जाता है। ना हम इसलिए बोल रहे हैं और ना हम इस कारण रुक गए हैं। जो सीधा है सो सीधा है, बात सामने है, स्पष्ट। ये फ्रैंकनेस है। हम्म निसंकोच हो जाना। जो अपने आप को सीमित अनुभव करेगा, जो भी अपने आप को छोटा समझेगा, वो कभी फ्रैंक नहीं हो पाएगा। जिस किसी ने अपने आप पे बंदिशें लगा रखी होंगी वो तो संकोच में ही घिरा रहेगा।
दिक्कत क्या आ जाती है कि हमको ये भी बता दिया गया है कि संकोच बड़ी बात है। लोग यूं बताते हैं कि वो संकोची हैं जैसे अपनी तारीफ कर रहे हों कि हम कहना तो चाहते थे आपसे पर संकोच के मारे नहीं कह पाए। तो ऐसा लगता है कि ये बड़े कुछ पुण्यात्मा टाइप हैं, भले आदमी हैं, संकोची मानस हैं। संकोच वहीं से आता है जहां तुम्हारे मन में कहीं ना कहीं, हो सकता है तुम्हें पता ना हो, पर कहीं ना कहीं कुछ छल छुपा हुआ है, कोई उम्मीद छुपी है, किसी से कुछ पाना चाहते हो तभी संकोच होगा, अन्यथा संकोच होगा नहीं। जिसको लालच है या डर है वही झिझकेगा। तुम लोग आते हो ना ये सवाल लेकर के, हेजिटेशन का क्या करें। जब तुम आते हो और पूछते हो कि सर हेजिटेशन का क्या करें, तो तुम लोग यूं कहते हो जैसे कि तुम हेजिटेशन के शिकार हो। पर मैं थोड़ा जीवन को समझता हूं तो इसीलिए जानता हूं कि तुम हेजिटेशन के शिकार नहीं हो, तुम लालच के शिकार हो। तुम में संकोच इसीलिए आ जाता है, तुम्हारी फ्रैंकनेस इसीलिए ख़त्म हो जाती है क्योंकि तुम्हें दूसरों से मान्यता चाहिए। फिर तुम्हारे पाँव कांपते हैं, फिर तुम कुछ कह नहीं पाते। और ध्यान देना, तुम्हें जितना ज़्यादा चाहिए होगा, जितना तुम्हें किसी से पाने का लालच होगा, उसके सामने तुम्हारे कदम उतने ही थरथराएंगे, तुम्हारी ज़बान उतनी ही कांपेगी। किसी के सामने अगर तुम्हारी घिग्गी बंध जाती है, ज़बान तालू से चिपक जाती है, तो ये बात पक्की समझ लेना कि उसको लेकर के तुम्हारे मन में या तो भय है या लालच है। और भय और लालच एक ही चीज़ है, बिना लालच के भय नहीं होता। आमतौर पे हम सभी के जीवन में या तो ऐसे व्यक्ति हैं या ऐसी स्थितियां हैं जो हमें डरा देती हैं, जहां पर हम निसंकोच नहीं हो पाते हैं कि नहीं है? बोलो, तुम्हारे जीवन की बात कर रहा हूं। जहां पर तुम अटक जाते हो, जहां तुम्हारा बहाव रुक जाता है, ऐसा है? जब भी ऐसा हो तो देख लेना कहीं ना कहीं वहां तुम्हारा लालच छुपा हुआ है। तुम्हें कुछ पाने की अभीप्सा है कि मिल जाए कुछ इस आदमी से, मिल रहा होगा, तुम कुछ ना कुछ ले रहे हो और वो लेना रुक ना जाए, इसी बात का डर है तुमको, लालच और डर।
यही फ्रैंकनेस के दुश्मन है, इसी का नाम हेजिटेशन है। हम्म, समझ रही हो?